नहीं आ रही।
हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आप सभी को इच्छा नवमी की हार्दिक शुभकामनाएं। तो आज हम जानेंगे कि कब है आंवला नवमी पर्व या कब है इच्छा नवमी पर्व तथा इस दिन आंवले के पेड़ की पूजा का क्या है विशेष महत्व, और जानिए इसकी तिथि और शुभ मुहूर्त और इसकी पौराणिक कथा की क्या है कथा, किस कारण यह आंवला नवमी मनाई जाती है। तो फ्रेंड्स, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष के नौवें दिन आंवला नवमी का पर्व मनाया जाता है। इस अक्षय नवमी के नाम से भी जानते हैं। हिंदू धर्म में आंवला नवमी का भी विशेष महत्व है। इस बार आंवला नवमी 12 नवंबर शुक्रवार के दिन पड़ रही है। इस दिन दान धर्म का भी खास महत्व बताया गया है और कहते हैं कि इस दिन दान करने से उसका पुण्य व्यक्ति को इस जन्म में तो मिलता ही है, साथ ही अगले जन्म में भी मिलता है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार आंवला नवमी के दिन आंवला के वृक्ष की पूजा की जाती है। इस दिन पूजा करने से व्यक्ति के सभी पापों का नाश हो जाता है और सर्वप्रथम माँ लक्ष्मी की भी पूजा की जाती है। आंवला के आंवला नवमी के दिन सर्वप्रथम माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है तथा एक पौराणिक कथा के अनुसार माता लक्ष्मी एक बार पृथ्वी लोक पर भ्रमण करने के लिए आई थी। यहाँ आकर उन्हें भगवान विष्णु और शिव की पूजा एक साथ करने की इच्छा हुई। ऐसे में उन्हें ध्यान आया कि तुलसी और शिव के स्वरूप बैल के गुण आंवले के वृक्ष में होते हैं, इससे दोनों का अंश है, इसीलिए माँ लक्ष्मी ने आंवले को ही शिव और विष्णु का स्वरूप मानकर पूजा की थी। उनकी पूजा से प्रसन्न होकर दोनों देव एक साथ प्रकट हुए तथा महालक्ष्मी जी से जी ने आंवले के वृक्ष के नीचे नीचे ही भोजन बनाकर विष्णु जी और भगवान शिव को खिलाया। उसी के संदर्भ में हर साल कार्तिक शुक्ल नवमी के दिन आंवला के पेड़ की पूजा की जाती है। आंवला नवमी का शुभ मुहूर्त 12 नवंबर 2021 शुक्रवार को सुबह छः बजकर पचास मिनट से दोपहर बारह बजकर दस मिनट तक पूजन का शुभ मुहूर्त है। आंवला नवमी की तिथि प्रारंभ 12 नवंबर 2021 शुक्रवार को सुबह पाँच बजकर इक्यावन मिनट से प्रारंभ होकर 13 नवंबर शनिवार को सुबह पाँच बज के तीस मिनट तक रहेगी। सो फ्रेंड्स, यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।